नमस्कार, जय मिथिला, जय बिहार। मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे में होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि जो भी H नाम वाले जातक हैं, जैसे हरीश, हरिओम या इसके अलावा ऐसे और भी बहुत लोग हैं जिनका नाम एच अक्षर से शुरू होता है, तो इनका जो आने वाला समय है यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा। सवाल महत्वपूर्ण है, वीडियो आपको बड़े ही ध्यान से सुनना चाहिए। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि आपका जो प्रेम जीवन है यानी कि लव लाइफ, वो कैसी रहेगी। मित्रों, लव लाइफ के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा हुआ रहने वाला है, यानी वो बराबर नहीं रहेगा, ना ही ज़्यादा खराब रहेगा और ना ज़्यादा अच्छा रहेगा। आने वाले वर्ष में अगर वर्ष के शुरुआत की बात करें तो शुरुआती दो तीन महीना जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। आप दोनों में तनाव बहुत ज़्यादा होगा। मंगल की दृष्टि आपके पांचवें भाव पर रहेगी, जिसके कारण से आपको तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा और इस कारण से आप दोनों के बीच में तनाव और टकराव ये दोनों बहुत ही ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा और इस कारण से आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। और ये जो परेशानी है ये जनवरी, फरवरी और मार्च इन तीनों महीनों में होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ तनाव ही होगा। जब जब ग्रह की दृष्टि थोड़ी शांत हो जाएगी तो रोमांस, प्रेम भी बढ़ जाएगा। इसके बाद जो अप्रैल का महीना है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। अप्रैल के महीने में आपका संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। लेकिन मित्रों, आपको जून के महीने में फिर से सावधान होना चाहिए, क्योंकि जून के महीने में आप दोनों में तनाव फिर से उत्पन्न हो जाएगा और वो तनाव फिर थोड़ा ज़्यादा रहेगा, जो कि आपके संबंध को बिगाड़ने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो सावधान रहिएगा। आप में से जो भी लोग प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो आने वाले वर्ष में प्रेम विवाह की संभावना बहुत ज़्यादा है। अगर आपके घर परिवार में सब बेहतर हो तो प्रेम विवाह आप कर सकते हैं। मित्रों, इसके बाद है आपका कैरियर। तो कैरियर के दृष्टिकोण से साल की जो शुरुआत है वो ज़्यादा अच्छी नहीं रहेगी। शुरुआती जो तीन महीना है उसमें आपको समस्या का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आप में से जो भी लोग अब तक बेरोजगार हों, आने वाले वक्त में अगर आप नौकरी करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं तो जॉब की संभावना है। अगर आप जॉब सही तरीके से खोजते हैं तो आपकी नौकरी अवश्य लगेगी। आप में से जो भी लोग नौकरी स्विच करना चाहते हो, नौकरी बदलना चाहते हो, तो नौकरी बदलने में आप जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, अन्यथा परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा।
अगर आपके पढ़ाई लिखाई की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोण से भी आपका समय एवरेज होगा। आप में से जो भी लोग मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे, वो सफल होंगे और जो भी लोग भाग्य भरोसे बैठे रहेंगे वो असफल होंगे, क्योंकि आने वाले वर्ष में आपके समय का सपोर्ट आपको ज्यादा नहीं मिलेगा। आपको जो भी करना है खुद के दम पे करना है। अगर भाग्य भरोसे रहते हो तो गड़बड़ हो जाएगा और आपकी जो परेशानी है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो सावधानी हटी दुर्घटना घटी, तो सावधान रहिएगा, फायदे में रहिएगा। मित्रों, इसके बाद है सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक जीवन, क्योंकि पैसा अगर नहीं हो फिर जीवन बेकार हो जाता है। तो आने वाले वक्त में आपको अपने फिजूल खर्ची पर एकदम ध्यान देना होगा। जो आपका व्यर्थ का खर्चा हो उसको रोक देना है, फुल स्टॉप लगा देना है, क्योंकि व्यर्थ के खर्चे पर अगर आप कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले वर्ष में पैसों की परेशानी आपको बहुत ज्यादा हो जाएगी। आप में से जो भी लोग पैसों का लेन देन करते हो, पैसों का आदान प्रदान करते हो, तो लेन देन में जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, अन्यथा आपका पैसा डूब जाएगा। पैसों के मामलों में आपको हर हमेशा सावधान होना चाहिए, क्योंकि सेम वही लाइन यहाँ भी है, सावधानी हटी और आपका पैसा डूब गया। तो सावधान रहिएगा, फायदे में रहिएगा। मित्रों, यही था आपका सामान्य फलादेश जो आपके आने वाले वर्ष का था। और अब बात करते हैं कि आने वाले वर्ष में आपको कौन सा उपाय करना चाहिए। उपाय बहुत ज्यादा सामान्य है। आपको शनिवार और मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए और साथ में भगवान शनि की पूजा भी आपको करनी चाहिए। अगर आप इस उपाय को आजमाते हैं तो आने वाले समय में आपके जीवन में जो परेशानियां हैं उसकी संख्याएं बहुत कम हो जाएगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा, साथ में Special Rashi को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दीजिएगा। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।